नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं dr.y rakhi। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। आज हम बात करेंगे 9 तारीख को पड़ने वाली अमावस्या की। आ, सावन चला गया, भादों की अमावस्या है। खूब दान पुण्य करें, पितरों को याद करें, उनके लिए आप खाने पीने की उनकी मनपसंद चीज़ें बनाकर ब्राह्मण को खिलाएं। कुत्ता, गाय, बिल्ली और आपके घर के आसपास कट्टू गिलहरी और गाय की सेवा करना, कौवे को खिलाना बेहद ज़्यादा उत्तम रहेगा। इतना सब नहीं भी कर सकते तो मीठी खील आती है ना जो अपन दिवाली पर लाते हैं, अपने पितरों के नाम की अगर आज के दिन कौवों को और गाय को खिलाई जाए तो उत्तम होगी। गौशाला जाकर पितरों के नाम पर दान किया जाए तो उत्तम होगा। अमावस वाले दिन पानी में नमक डालकर नहाने से पितृदोष दूर होता है और सेहत लग, लगातार खराब हो तो वो ठीक होती है। घर के बर्तन बिक रहे हैं, घर में कलेश हो रहा है, घर कर्ज में डूबता चला जा रहा है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, घर में बीमारी बढ़ रही है, ऐसा कुछ भी हो रहा है तो हर अमावस घर का कबाड़, टूटे फूटे बर्तन, बंद मोबाइल चार्जर्स, बंद म्यूजिक सिस्टम्स, फटे हुए जूते, फटी हुई चीज़ें, इन सबको निकाल के घर के बाहर करो। इट मीन्स कि घर के अंदर प्रॉब्लम्स चलनी शुरू हो गई हैं। अमावस वाले दिन कबाड़ को बुलाकर इन सब चीज़ों को बेचो। घर की चौखट को धो धोकर वहाँ पर एक सरसों के तेल का दिया जलाओ। सुबह शाम किसी भी टाइम घर के सामने एक खूबसूरत सी रंगोली बनाओ और तुलसी का पौधा लगाओ। तुलसी का पौधा बार बार मुरझा जाए तो वो पौधा मुरझाने से काम बाज नहीं आ रहा तो हम लगाने से बाज क्यों आए। इस बार तुलसी के पौधे के साथ साथ आप शम्मी का पौधा भी लगाएं। अमावस वाले दिन सफ़ेद दूध का दान करना, वैसे तो दूध सफ़ेद ही होता है लेकिन ऐसा नहीं कह सकते, सोया मिल्क भी आता है, वो ब्राउन होता है, चॉकलेट मिल्क भी आता है, लेकिन आपको वाइट दूध, प्लेन दूध लेकर उसकी एक थैली या बॉटल लेकर, डब्बा लेकर, टेट्रा पैक जो भी है, किसी ज़रूरतमंद बच्चे को दान करना है। इससे आपके पितृ खुश होंगे और आपके जीवन में बहुत सारी तरक्की आएगी। आप ज़िंदगी में खुश रहना चाहते हैं ना तो पहले देना सीखिए। हमेशा ना ऐसे करने से पहले ऐसे करना सीखिए, ज़िंदगी में बदलाव आएगा। अमावस वाले दिन थोड़ी देर मौन व्रत भी रखना चाहिए। थोड़ी देर मौन व्रत रखने से आपके अंदर की कुंडली जागरण होता है, आपको अच्छा फील होता है। तो किसी कोने में एकांत में बैठ जाइए, मेडिटेशन करें ना करें, आंखें बंद करिए और ओम नमो भगवते वासुदेवा का जाप करें। श्री कृष्ण हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवा का जाप करें, आपको अच्छा फील होगा, बढ़िया लगेगा। जय माता दी।